नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो कुम्भ राशि वालों, क्यों लगती है आपके खुशियों की नज़र? आज की इस वीडियो में आपके समस्या समस्याओं का समाधान हम करने वाले हैं। अक्सर हमसे कमेंट बॉक्स में यह प्रश्न बार बार पूछा जाता है कि गुरुजी, जब हम बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं तो पता नहीं कहाँ से तकलीफें आना शुरू हो जाती हैं, हमारी खुशियाँ लोगों को चुभने लग जाती हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि आखिर ऐसा होता क्यों है और अगर ऐसा हो रहा है तो ऐसा क्या करें जिससे कि हम बुरी नज़र से हमारा जीवन बच सके और खुशियाँ हमारे जीवन में बरकरार रह सकें। दोस्तों, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपके जीवन को बदल कर रख देगा। अनुरोध बस इतना सा करते हैं कि शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। उससे पहले जो भी इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा के साथ जय माता दी लिखेगा, माता रानी का सीधा सीधा आशीर्वाद आपको और आपके परिवार पर बरसेगा। दोस्तों, इस संसार में तीन तरीके से कार्य करते हैं। सकारात्मक, नकारात्मक ऊर्जा हमारे सोच, व्यवहार और आदत से, हमारे विचारों से बनती रहती है। हमारे अपने शरीर और अपने घर में आमतौर पर सकारात्मक ऊर्जा होती है। जब किसी सूझबूझ, स्वभाव और संपर्क से हमारे ऊपर नकारात्मक असर पड़ जाता है तो दोस्तों किस प्रकार से हमें नजर लगती है उसी के बारे में बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। जब किसी के सोच और संपर्क विचार में हमारे आ जाते हैं तो वही हमारे ऊपर नकारात्मक असर छोड़ जाते हैं। इसे ही हम नजर लगना कहते हैं। नजर लगने से हमारे स्वास्थ्य पर असर पड़ता है, सोच पर असर पड़ता है और हमारी जो प्रकृति होती है, ये नहीं कि हमारी सफलताएं होती हैं, उन पर रुकावट उत्पन्न हो जाती है। यह रुकावट बहुत ही तेजी से होती है, तुरंत चुटकियों में असर दिखाती है। नजर का एक कदम से बिना किसी कारण से कुछ मानो रुक सा गया हो, अगर कुछ ऐसा हो रहा है आपके जीवन में, यह संकेत दे रहा है कि आपके ऊपर नजर लग चुकी है या हमारे खुशी को किसी की रास नहीं आई है और उसी की बुरी नजर हमारे ऊपर लग चुकी है। अब आप ध्यान दीजिएगा, आपके खुशियों को नजर कल उठती हैं। अचानक से आपकी प्रसिद्धि, लोकप्रियता, खुशियां हैं लोगों को ईर्ष्या का कारण बन जाती हैं। कई बार जैसे जीवन के चलते गाड़ियों से अचानक ब्रेक लग जाती है, ऐसा महसूस हो रहा है आप लोगों को। यहाँ तक कि वैज्ञानिक ने भी नज़र जैसी चीज़ होने का दावा किया है। कुछ लोग मुझसे आप मुख पर आपकी प्रशंसा करते हैं, परंतु मन ही मन में वे आपके प्रति जल भूल जाते हैं, आपके ईर्ष्या का भाव रखते हैं। ऐसे लोगों की नज़र आपके जीवन को प्रभावित करती है और बच्चों की खूबसूरत तथा मासूमियत पर भी नजर लग जाती है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब हम आपको लाल किताब में वर्णित कुछ ऐसे उपाय के बारे में बता रहे हैं जो आप अगर करते हैं तो आपकी बुरी से बुरी काली नज़र और आपके जीवन में चल रही परेशानियां हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। और दोस्तों, शनिवार के दिन हनुमान मंदिर में जाइए और वहां पर भगवान हनुमान जी के कंधे पर लगे सिंदूर और उसे अपने माथा पर लगाइए। वही सिंदूर आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर लगाइए और इसी के साथ उसी मंदिर में बैठकर एक बार हनुमान चालीसा का पाठ जरूर कीजिए।
और संभव हो तो मंगलवार के दिन सात रत्ती का मूँगा धारण करें। कोशिश करें कि मूँगा गले में धारण करें और वह लोगों को नजर आए। आप ऐसा करने से कभी भी आपको बुरी नज़र, काली साया नहीं पड़ेंगे। आप पर बुरी नज़र करती हैं वह समाप्त तो हो जाएँगे। साथ ही साथ बुरी नज़र को उतारने का एक और भी बेहतरीन उपाय लाल किताब में वर्णित है, वह सुनिएगा। एक पाँच बत्ती लें, उसमें गुलाब की पंखुड़ियों को लपेट कर अपने इष्ट देवता को याद करते हुए उसे अपने भगवान के मंदिर में रखते हैं। यह उपाय आपके घर में नज़र को दूर करता है, घर परिवार से हमेशा नज़र को उतारता रहेगा। दोस्तों, इस देव इष्ट देव की पूजा करने से हमारे घर वालों की रक्षा करते हैं और नकारात्मक शक्तियों को हमारे घर में प्रवेश नहीं होने देते हैं और प्रेत से बाधाएँ भी आपकी रक्षा करती हैं। तो यह एक विशेष उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, किसी की बुरी नज़र चिढ़ गई है तो वो लोग बार बार जलते हैं, जिनके कारण आपकी तरक्की में बाधा आती है। साथ ही दोस्तों, अगर आपके ऊपर नज़र लग चुकी है, नज़र का प्रभाव महसूस हो रहा है, ये बहुत ही ज़्यादा उपाय है, आप इसे ज़रूर करिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण राज है, ध्यान से सुनिएगा। तो आपके ऊपर से काली नज़र आपकी ऑटोमेटिक दूर हो जाएँगी। आपको काली सरसों, लहसुन, नमक, प्याज के छिलके, लाल मिर्च सात बार भुलाकर अपने आँगन में डाल देना है। ये दोस्तों बहुत ही प्राचीन और बेहतरीन नुस्खा है जो भारी से भारी जिद्दी से जिद्दी नज़र को दूर कर देती हैं। इस उपाय से आप लोगों को मंगलवार, रविवार और शनिवार के दिन करने से तुरंत ही लाभ देखने को मिलेगा। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होती जा रहे हैं, इसलिए आप सभी जातकों को ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, यदि बच्चे की नज़र कोई बच्चे पर नज़र लगा दिया है, जो बच्चा हमेशा मुस्कुराता था, हमेशा हंसता था, खिलखिलाता था और कई प्रकार के वह अतरंगी काम करता था और अचानक से उसकी मुस्कान थम सी गई है, बहुत ही ज़्यादा खेलता था, खाता था, परंतु सब कुछ मानो एकदम से रुक गया हो, तो यूँ समझ लीजिए कि आपकी खुशियों को किसी की नज़र लग चुकी है और आपको इस नज़र को उतारना होगा। यदि बच्चे को नज़र लगी है तो आप किसी बर्तन में कच्चा दूध ले लीजिए, बच्चों के पैर से लेकर घुमाकर किसी काले कुत्ते को पिला दीजिए। ऐसा करने से तुरंत बच्चे को आराम दी जाती है और उसके ऊपर से साया या बुरी नज़र बिल्कुल भी खत्म हो जाएँगे। दोस्तों, अक्सर आप लोगों के जीवन में नज़र जैसी आम चीज़ें लगती रहती हैं और कभी-कभी तो यह बहुत ही विकराल रूप ले लेती हैं। दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि आप लोगों के ऊपर अगर कल नज़र लग चुके हैं और अगर बुरी नज़र लग चुके हैं तो आप इस उपाय को ज़रूर अपनाइएगा। दोस्तों, अगर अक्सर नज़र आपके परिवार पर लग जाती है तो आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर काले घोड़े का नाल, पैर का नाल किसी भी कपड़े में बांध कर, काले कपड़े में बांधकर आप लटका दें। घर के अंदर प्रवेश करने से पहले ही बुरी नज़र बाहर ही नष्ट हो जाएँगे। इस उपाय से घर में किसी भी नकारात्मक शक्ति का प्रवेश नहीं हो पाएगा। वीडियो को ध्यान से सुनते रहिए, आपके फायदे की बात की जा रही है। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहूँगा कि खुशी एक ऐसी फिल्म होती है जिसे सभी लोग चाहते हैं, जिसमें जीवन में उतार चढ़ाव कभी भी परेशान हो जाते हैं, जिससे वो खुश रहना चाहते हैं, मुस्कुराना भूल जाते हैं। दोस्तों, खुशी और मुस्कुराहट आपके जीवन में दुख से लड़ने में बहुत ही मदद करती हैं। वहीं खुश रहने से आप अपने जीवन में कॉन्फिडेंट को महसूस कर सकते हैं, आप अपने काम को बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। इसलिए हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताएंगे जिससे किसी की नज़र, खुशी की नज़र नहीं लगेंगी। ये चीज़ आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे, लाभ देने वाली होंगे। और अगर आप अपने लाइफ में बहुत ही ज़्यादा खुशियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपनी गलतियों को, अपनी जिम्मेदारी को दूसरों को निकालना वह बंद कीजिए। जहां दूसरों के साथ आपके संबंध खराब नहीं होंगे, वहीं आपको अपनी गलती को सुधारने का, समझने का मौका भी मिलेंगे। गलती में सुधार करने से आप बहुत ही ज़्यादा एहसानमंद महसूस करेंगे। कई बार हम अपने छोटी से छोटी बात और सोच को लेकर बहुत ही ज़्यादा बड़ा बात बना देते हैं और जिसका घर और इस पर उसका प्रभाव भी देखने को मिलता है। ऐसे में अगर आप अपने जीवन में खुशियों को चाहते हैं और घर परिवार में शांति बनाए रखना चाहते हैं तो सबसे पहले बिना हर बात पर बिना सोचे समझे से बचने का प्रयास करें। इसे आप हमेशा खुश रहेंगे। साथ ही साथ आप गॉसिप से आसपास के लोगों को निंदा करने से बचने का प्रयास करें, नहीं तो आप मुसीबत में पड़ सकते हैं। इसलिए आप दुखी रहते हैं, इसलिए आप खुद में खुश रहने की कोशिश करें और नज़र जैसे नखरा तारों का प्रयोग कर दूसरों के लिए आप करना बंद कर दीजिए, जिससे सभी के साथ रिश्ते आपके बेहतर होंगे और सभी के साथ संबंध भी बेहतर होंगे। आप नेगेटिव थिंकिंग को त्याग कर पॉजिटिव थिंकिंग को लाभ में लाने की कोशिश करें, आप ऑटोमेटिक खुश रहेंगे, आपके सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। और आप भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना जरूर करें। आप भगवान भोलेनाथ का ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कम से कम दिन में 108 बार जरूर करें। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।